हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे एग्जाम्पल नंबर थ्री, लास्ट एग्जाम्पल है, इसके बाद सीधे Exercise 7.6। तो क्या कह रहा है देखो यहाँ पर क्वेश्चन में, एक्स क्यूब प्लस, अब देखो यहाँ पर एक्स स्क्वायर लिखा हुआ है बट इसको सही कर लेना, बुक में केवल एक्स होगा ये, और नीचे एक्स स्क्वायर माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। अब थोड़ा ध्यान देना, यहाँ पर बुक में जो एक्स स्क्वायर लिखा हुआ है, अगर एक्स स्क्वायर होगा तो फिर वो आंसर नहीं आएगा जो बुक में आ रहा है, समझ रहे हो क्या कहना चाह रहा हूँ? अगर एक्स स्क्वायर लेके चलते हो तो बुक वाला आंसर नहीं आएगा, थोड़ा सा डिफरेंट आएगा, थोड़ा सा डिफरेंस आएगा उससे आंसर में, है ना। तो इसलिए इसको एक्स स्क्वायर की जगह एक्स कर लेना, तभी वो आंसर बनेगा जो बुक में दे रखा है। क्लियर है यहाँ पर? चलिए इसको आप थोड़ा सा ठीक कर लेना। अब ये वैल्यू है तो आपको मैंने बताया था, अगर हमारे पास ये वैल्यू है तो नीचे वाली वैल्यू क्या है, छोटी होनी चाहिए, नीचे वाली वैल्यू क्या होनी चाहिए, छोटी होनी चाहिए। तो नीचे वाली वैल्यू क्या है इसके अंदर बड़ी है, तो क्या करते हैं हम यहाँ पर, ये क्या है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, तो या तो आप इसको डिवाइड कर लो, या तो आप इसको डिवाइड कर लो, है ना। हम क्या कर देते हैं, divide x cube plus x plus one by x square minus one, या फिर आप इसको डायरेक्टली सेपरेट कर सकते हो, जैसे एक्स है तो एक्स कब आएगा यहाँ पर, टू एक्स में से जब एक्स सब्सट्रैक्ट होगा, ऐसे करके ही बना सकते हो पेयर ना। और हम अपने एक्चुअल कंसेप्ट से चलें तो मुझे यहाँ पर डिवाइड कर देना चाहिए, ठीक है। एक्स स्क्वायर है तो एक्स से मल्टीप्लाई किया तो कितना हो गया एक्स क्यूब, एक्स से मल्टीप्लाई किया तो माइनस का एक्स, ये नेगेटिव होगा, ये पॉजिटिव होगा, ये कैंसिल आउट, ये हो गया टू एक्स प्लस वन। अब आपको पता है ये जो क्वेश्चन है उसकी जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, ये मेरा क्वेश्चन और ये टू एक्स प्लस वन और ये एक्स स्क्वायर माइनस वन। अब कैसे सॉल्व करते हैं इसको, x dot d x plus अलग किया, two integration x dot d x upon x square minus one अलग किया, पॉजिटिव का d x upon x square minus one अलग किया, यहाँ पर मैं होल स्क्वायर मान लेता हूँ ना। अब यहाँ लेट करते हैं, देखो x square equals to t माना तो two x d x equals to d t हुआ, यानी x d x equals to d t upon two हुआ। एक्स का कितना होगा, एक्स स्क्वायर अपॉन टू होगा, फिर two x dot d x की जगह आ गया डी टी अपॉन टू, तो वन बाय टू हो गया ये डी टी अपॉन, ये एक्स स्क्वायर की जगह क्या मान लिया था मैंने, टी माइनस वन मान लिया था ना, फिर integration d x upon x square minus one square. अब नीचे वाले इस लास्ट वाले की जगह तो आपको फॉर्मूला याद आ रहा होगा, आ रहा है नहीं आ रहा है बताओ। ये हो गया आपके पास, एक सेकंड, ये हो गया कैंसिल आउट, ये x square upon two plus log t minus one plus one upon two a log x minus a x plus a plus c, ठीक है। X square upon two, t की वैल्यू वापस वही पुट कर दो, टी की जगह क्या था, एक्स स्क्वायर था, plus two denominator में log x minus one x plus one plus. अब बताओ क्या समझ नहीं आया, क्लियर है यहाँ पर सभी को? तो ये हो गया आपका कंप्लीट फर्स्ट पार्ट। बस ध्यान रखना यहाँ पर एक्स स्क्वायर की जगह केवल एक्स लेना है आपको ना, तभी आंसर मैच होगा। नेक्स्ट देखो, ये मिस प्रिंट हो रखा है थोड़ा बुक में। अब सेकंड पार्ट देखो, integration x cube plus x upon x की power four minus nine d x. क्या करें, नीचे वाली वैल्यू बड़ी है ना तो डायरेक्टली सेपरेट कर देते हैं। सेपरेट कैसे करेंगे, एक्स क्यूब अलग किया, एक्स की power four minus nine d x और फिर एक्स अपॉन एक्स की power four minus nine d x अलग। अब इन दोनों को अलग अलग सॉल्व करो ना, इसको मैं I one मान लेता हूँ, एक्स क्यूब अपॉन एक्स की power four minus nine d x. यहाँ मैं सबसे पहले लेट करूंगा कंडीशन एक्स की power four equals to t. Differentiate करें अपन यहाँ पर तो कितना हो जाएगा four x cube d x equals to d t, यानी कि x cube d x equals to d t upon four. समझ में आया, इस फोर को नीचे भेज दिया। अब आप यहाँ अप्लाई करो इस चीज को, I one equals to one by four integrate, ये हो गया डी टी अपॉन एक्स की पावर फोर की जगह टी माना और ये माइनस का नाइन। इसका आंसर कितना बन जाएगा मेरे पास, one by four log t minus nine और प्लस सी वन मान लेते हैं इसको, है ना, one by four log t का वैल्यू कितना है आपके पास, एक्स की power four minus nine plus c one. ठीक है, ये तो हो गया मेरे पास I one. अब आ जाओ आउट I to पर आ जाओ आप, है ना। आई टू में क्या मानेंगे अपन, इस वाले वैल्यू को आई टू मान रहे हैं, इंटीग्रेट एक्स अपॉन एक्स के power four minus nine d x. अब यहाँ क्या करें, ऊपर एक्स है तो मुझे क्लियर दिख रहा है, एक्स स्क्वायर कर देता हूँ मैं इसको और थ्री का एक्स स्क्वायर कर देता हूँ। अब आप यहाँ कंडीशन लेट करो x square equals to t, differentiate करोगे तो two x dot d x equals to d t, यानी x d x equals to d t upon two लगा दो आप यहाँ पर, x d x d t हो गया, एक्स स्क्वायर की जगह क्या माना था टी, तो टी का होल स्क्वायर और ये थ्री का whole square, one by two. अब ये देखो यहाँ पर x cube x square minus a square वाला फॉर्मूला लग रहा है ना, तो one upon two a log t minus three t plus three plus c one, कितना हो गया टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, लॉग टी का वैल्यू कितना होगा square minus three x square plus three plus c one. क्या करना है, दोनों को लिख दो एक साथ। भाई हमारे पास क्वेश्चन क्या था, हमारा क्वेश्चन था ये, इस वैल्यू की जगह इन दोनों का वैल्यू, तो इस पूरे की जगह I one माना, इस जगह आई टू माना, यानी कि अपन ने क्या करना है, ये जो क्वेश्चन है x cube plus x upon x की power four minus nine d x, इसका आंसर हो जाएगा I one plus I two. I one की वैल्यू क्या है ये देखो, one by four log x square x की power four minus nine, one by four log log x की power four minus nine plus c one plus I two की वैल्यू कितनी है? One by twelve log x square minus three square plus three plus c two. C one और सी टू दोनों को बोल के एक साथ ऐड कर सकते हैं। One by four log x की power four minus nine plus one by twelve log x square minus three square plus three और प्लस सी वन। यहाँ लिख दो आप c one plus c two constant, उनकी जगह सी मान लिया आपने। तो ये हो गए कंप्लीट आपके पास all examples, second part example number three complete. Next हम लेंगे Exercise 7.6 पर।